आज हम देखेंगे घातांक के नियमों से जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण। सरल कीजिए। पाँच बटे छह के ऊपर घात ऋण बारह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह के ऊपर घात तीन। इसे सरल करने के लिए हमें घातांक के नियमों यानी लॉज ऑफ़ एक्सपोनेंट की समझ आवश्यक है। वीडियो रोककर इनका पुनः अवलोकन करें। यहाँ हम देखते हैं कि कोष्ठक में दो घातांकों का गुणन किया जा रहा है, जिनके आधार अलग-अलग है लेकिन घात समान है। इसे सरल करने के लिए बताइए हमें कौन से नियम का प्रयोग करना चाहिए? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, हम a के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर a गुणा b के ऊपर घात m इस नियम का उपयोग करेंगे। इस तरह से हम पाँच बटे छह के ऊपर घात ऋण बारह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह बराबर पाँच बटे छह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह लिख सकते हैं। अब अगर हम कोष्ठक में दिए गुणन को सरल करते हैं तो यहाँ हम पाँच से पंद्रह को विभाजित कर लेंगे, जिससे पंद्रह के स्थान पर हमें तीन यह संख्या प्राप्त होगी। इसी प्रकार हम चार और छह को उनके मस यानी एच सी एफ दो से विभाजित करेंगे तो हमें चार के स्थान पर दो और छह के स्थान पर तीन प्राप्त होंगे। फिर हम गुणन का परिणाम ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम अंशों का गुणन करेंगे जो आएगा दो, और इसी तरह हम हरों का गुणन करेंगे जो आएगा नौ। इस तरह से गुणन का परिणाम आएगा दो बटे नौ। इस तरह से दिया सवाल बन जाएगा दो बटे नौ के ऊपर घात ऋण बारह के ऊपर घात तीन। क्या आप बता सकते हैं इसे हल करने के लिए हमें कौन से नियम का उपयोग करना होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम का प्रयोग करेंगे। इसके प्रयोग से इस संख्या को हम दो बटे नौ के ऊपर घात तीन गुणा ऋण बारह लिख सकते हैं। चूंकि तीन गुणा ऋण बारह बराबर ऋण छत्तीस है, इसलिए दिए सवाल का परिणाम आएगा दो बटे नौ के ऊपर घात ऋण छत्तीस। इसी प्रकार नियमों के सही प्रयोग से आप कठिन सवालों को चुटकियों में हल कर सकते हैं।
अगला उदाहरण, x का मान ज्ञात कीजिए ताकि ऋण सत्ताईस के ऊपर घात ऋण सात विभाजित नौ के ऊपर घात x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन हो। आपको यह ज़रूर पता होगा कि समीकरण यानी इक्वेशन में दोनों पक्षों का मान बराबर होता है। यहाँ किसी तरह अगर हम दोनों पक्षों के आधार समान कर ले तो हम दोनों ओर समान आधार वाली घातों की तुलना कर पाएँगे। इसी के साथ हम x का मान भी पता कर सकते हैं। चलिए इस तरीके से हल करें। जैसा कि आपको पता होगा, हम ऋण सत्ताईस को ऋण तीन गुणा ऋण तीन गुणा ऋण तीन लिख सकते हैं, जिसे हम घातांकीय रूप में ऋण तीन के ऊपर घात तीन लिखेंगे। इसी प्रकार पहली संख्या के समान आधार प्राप्त करने के लिए हम नौ को ऋण तीन गुणा ऋण तीन लिख सकते हैं, यानी कि ऋण तीन के ऊपर घात दो। ऋण तीन के ऊपर घात तीन के ऊपर घात ऋण सात विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो के ऊपर घात x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। यहाँ हम a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम का प्रयोग करेंगे। इससे हमें प्राप्त होगा ऋण तीन के ऊपर घात तीन गुणा ऋण सात विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो गुणा x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो एक्स ऋण बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। अब यहाँ हम देखते हैं कि सभी घातांकों के आधार समान हैं। बाएं पक्ष को देखकर हम a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n इस नियम का उपयोग कर सकते हैं। इससे हमें प्राप्त होगा ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस ऋण दो एक्स ऋण बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस ऋण दो एक्स धन बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। ऋण तीन के ऊपर घात ऋण नौ ऋण दो एक्स बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। चूँकि दोनों पक्षों का मान बराबर है और दोनों पक्षों में आधार भी समान है, अतः उनकी घातें भी समान होंगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि ऋण नौ ऋण दो एक्स बराबर तीन, यानी कि ऋण दो एक्स बराबर तीन धन नौ बराबर बारह, यानी कि x बराबर बारह विभाजित ऋण दो बराबर ऋण छह, इसलिए यहाँ x का मान है ऋण छह। तो आज हमने देखे घातांक के नियमों से जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे संबंधित कुछ साधारण गलतियां।